नमस्कार, आप सभी का स्वागत है live lagatar में। मैं हूं आपके साथ कौशल कुमार। कोरोना काल में कई लोगों ने कई चीज़ें को बनाया। वैसे में आज हम आपको मिलाने जा रहे हैं अंकित प्रताप सिंह से। हमारे जमशेदपुर के रहने वाले हैं, ट्वेल्थ तक पढ़ाई किया वहाँ से और फिर आगे की पढ़ाई के लिए चेक रिपब्लिक अमेरिका में भी जाके पढ़ाई की। इस वक्त जो है अंकित कृषि मंत्री बादल पत्रलेख से मिलने के लिए आए और अपने कुछ प्रोडक्ट्स को उन्होंने बनाया है। अगर बात की जाए प्रोडक्ट्स की तो भांग के जो बीज होते हैं उससे इन्होंने, उसके रेशे से इन्होंने mask बनाने की मुहिम की शुरुआत की है। लेकिन ये शुरुआत आखिर अंत इसका कहाँ तक जाएगा ये इनको भी शायद मालूम नहीं है। तो इसी पर हम इनसे जानकारी लेंगे और इनसे बातचीत करेंगे। देखिए कि इनके ये प्रोडक्ट्स भी ये लाए हुए हैं और क्या कुछ प्रोडक्ट्स है ये खुद इनसे जानते हैं। अंकित, सबसे पहले तो बताइए कि आपने पढ़ाई लिखाई कहाँ से की और अचानक से ये ख्याल कैसे आ गया आपको?
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आ, मैंने यूएस से पढ़ाई की थी और फिर मैंने चेक रिपब्लिक में ट्रांसफ़र किया था, बट ड्यू टू कोरोना जब लास्ट ईयर हिट की थी तो मैं चेक रिपब्लिक जा नहीं पाया। ऑनलाइन क्लासेस थे मेरे। ड्यूरिंग दैट टाइम मेरा बहुत मन था कुछ इनोवेशंस करने का, specifically climate change and global warming के ऊपर। और तब मैं एक स्पाइसेस फैक्ट्री यहाँ Jharkhand में खोलने की पहल करना चाहता था, but during the packaging time जब उस पर पैकेजिंग में मुझे प्लास्टिक नहीं यूज़ करना था, तब मैंने काफ़ी रिसर्च किया और मुझे हेम्प के बारे में मालूम चला, जो कि इसको कहते हैं भांग। आ, मैं आपको करेक्ट करना चाहूँगा कि हम गांजे के साथ काम नहीं करते क्योंकि वो इलीगल है, पर भांग को आ, एक लीगल रूप दिया गया है, कल्टीवेशन के लिए नहीं है, बट उसके कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो कि खाने के सीड्स, ऑयल और प्रोटीन पाउडर, पहनने को कपड़े, जिस चीज़ के साथ हम काम करते हैं वो है पहनने को कपड़े। तो अगर आप देख सकते हैं ये मेरी mask है, ये बनी है हंड्रेड परसेंट हेम्प के रेशो के साथ। तो अगर मैं दिखाऊँ आपको तो ये होती है हेम्प के स्टॉक के रेशे। ये रेशो की एक स्ट्रेंथ होती है काफ़ी, जिससे रस्सियाँ बनती हैं और इससे बहुत सारे इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस हैं। इसको कन्वर्ट किया गया धागों में। ये धागे हैं जिनसे कपड़े बन सकते हैं और ये धागों को फिर कन्वर्ट करके बनाया गया ये फैब्रिक मटेरियल। ये फैब्रिक मटेरियल से बना है ये mask. इसके साथ साथ ये हेम्प के बीज हैं। ये हेम्प के बीज को अगर कोल्ड प्रेस करते हैं तो इससे निकलती है प्रोटीन पाउडर, जो जिससे रोटी बन सकती है, ब्रेड बन सकते हैं, केक बन सकते हैं, बेकिंग हो सकती है। और इसके साथ साथ बनती है ये तेल।
ये तेल आप लगा सकते हैं, आप इसके कंज्यूम कर सकते हैं और इस तेल से मैंने बायो डीजल ही बनाया जो first in the state of Jharkhand है। और एक है हमारे पास, ये हमारी एक सिस्टर कंपनी ने बनाया, ये हंड्रेड परसेंट हेम्प के फाइबर्स जो मैंने दिखाए थे उससे ये पेपर बैग बनी है जिसकी काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ है और ये लोड भी अच्छी काफ़ी लेती है। तो अभी हमारी रिसर्च एंड डेवलपमेंट चल रही है। हम Jharkhand स्टेट में गवर्नमेंट को ये एक प्रोजेक्ट दिखाना चाहते हैं। ये एक वन ट्रिलियन डॉलर इंडस्ट्री बन सकती है India में अगर ये टैप इन करती है। और सेल्फ सस्टेनेबिलिटी और सेल्फ रिलायंट जो आत्मनिर्भर भारत का जो अभी मिशन है पीएम का, ये स्टेट को आत्मनिर्भर बनाने के लिए सबसे बड़ी चीज़ है, क्योंकि इससे आपको तीन जो बेसिक ह्यूमन नेसेसिटीज़ है, रोटी, कपड़ा और मकान, जिस पे हम काम कर रहे हैं, वो तीनों चीज़ बन सकती है। उसके साथ साथ और पच्चीस हज़ार चीज़ें बन सकती हैं। और जो मेरा सबसे बड़ा एम्बिशन था कि प्लास्टिक को हटाना, प्लास्टिक काफ़ी इनएविटेबल चीज़ है। मैं कोशिश करता हूँ जितने कम हो सके उतने कम प्लास्टिक यूज़ करूँ और लोगों को भी वही कहता हूँ। पर इस बाय हेम्प बायो प्लास्टिक्स बनने की भी एक पहल है मेरी जो मैं बिल्कुल करना चाहता हूँ। पर अभी मेरी छोटी पहल जो शुरू हुई वो है फैब्रिक से एंड इसके थ्रू मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ और Jharkhand के लिए एक बड़ा प्रोजेक्ट लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट और इकोनॉमिक वैल्यू लेना चाहता हूँ, यहाँ पर लाना चाहता हूँ।
अंकित, कृषि मंत्री से क्या कुछ बातचीत हुई अभी इस वक्त आपने जब ये प्रोडक्ट्स को समझाया, या इससे पहले आप किन किन लोगों से मिल मिला है, अपनी बातों को रखा है, क्या कुछ प्रपोजल दिया है और क्या कुछ उम्मीद रखते हैं सरकार से?
जी ज़रूर। सर से मेरी काफ़ी अच्छी दो मिनट पाँच मिनट बात हुई है अभी आ, क्योंकि वो हड़बड़ी में थोड़ा मुझे थोड़ा टाइमिंग लेट हुआ था। बट उनसे मेरी पहले भी फ़ोन में बात हुई है, उनके डिपार्टमेंट के लोगों से ही मेरी बात हुई है, मेरी प्रेजेंटेशन उनको काफ़ी पसंद आई है। आ, वो देखते हैं एक प्रॉस्पेक्ट कि ये एक इंडस्ट्री बन सकती है Jharkhand में, but due to lot of regulations process थोड़ा अभी टाइम लग सकता है, बट ऐसा नहीं है कि प्रोसेस रुकेगा। एक फ्यूचर इसका दिखता है मुझे। आ, मैंने स्टेट एक्साइज के भी जॉइंट कमिश्नर से बात की है, मैंने director agriculture, director horticulture and other state official से ही मैंने इस चीज़ से बात की है और काफ़ी एक पॉजिटिव इम्पैक्ट मुझे दिख रहा है कि ये हो सकता है ज़रूर।
अंकित, ये ख्याल कहाँ से आया, कहाँ से पढ़ाई कर रहे थे और अचानक पढ़ाई पूरा किया या पढ़ाई के बीच में ही ये ख्याल आया कि कुछ अपना लॉकडाउन में या कोरोना की वजह से कुछ काम करें?
राइट, तो मैं यूएस में था जब मैं डेढ़ साल वहाँ पढ़ाई कर रहा था। आ, मैं ट्रैवल जर्नलिज्म कर रहा था और मुझे लगता था कि ट्रैवल जर्नलिज्म करने के लिए क्लासरूम के अंदर करना मेरे लिए सही नहीं है, मुझे वो ओपिनियन में सही नहीं लगता था। तो मैंने एक छः महीने की ब्रेक ली और मैं साउथ ईस्ट एशिया ट्रैवल करना शुरू किया। वो छः महीने की ब्रेक डेढ़ साल की ब्रेक बनी जब मैं काफ़ी साउथ ईस्ट एशिया में ट्रैवल किया, अकेले बैक पैकिंग किया। वहाँ पर जितने अवेयरनेस मैंने देखी लोगों को प्लास्टिक के ऊपर और क्लाइमेट चेंज के ऊपर, मैं जब India वापस आया तो वो बिल्कुल मुझे नहीं दिखता था लोगों पर, उस चीज़ की एजुकेशन भी नहीं दिखती थी। तब जब मेरी दूसरी कॉलेज में ट्रांसफ़र हो रही थी और जब मैं जाने को रेडी हो गया था, तब ड्यू टू कोरोना मैं नहीं जा पाया। एंड मुझे लगा कि ऑनलाइन क्लासेस करना और एक जगह जैसे मैं पहले बैठता था फिर मुझे बैठना होगा, इससे मैं अपने पॉसिबिलिटीज़ और पोटेंशियल्स को एक्सप्लोर नहीं कर पाऊँगा। तब मैंने एक बहुत बड़ा रिस्क लिया। मैंने अपने पेरेंट्स को कन्विंस किया कि मुझे ड्रॉप आउट करना है और मुझे अपना एक इंडस्ट्री शुरू करना जो कि चैलेंजिंग काफ़ी है, बट जैसे मुझे बहुत चैलेंजेस पसंद है डिफ़िकल्ट को सॉल्व करना, मैंने इस चैलेंज को लिया। और ये जैसे कि एक रेगुलेशन और एक नारकोटिक वैल्यू इसमें आता तो काफ़ी लोगों की एक नेगेटिव सोशल स्टिग्मा है अराउंड कैनबिस। तो कैनबिस के अंदर दो पार्ट आते हैं, एक भांग और एक गांजा। गांजा में होता है नशा, पर भांग में नशा नहीं होता है। भांग के भले यहाँ पत्ते मिलते हैं और लोग भांग कंज्यूम करते हैं ऑलरेडी, बट जो हम जिससे काम कर रहे हैं उसमें 0.3% लेस THC वाले प्रोडक्ट्स रहेंगे, जो कि गवर्नमेंट ऑफ India की एक लीगल लिमिट सेट की गई है। उसमें सिर्फ इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए वो यूज़ होता है और जितने भी अभी यहाँ इंडस्ट्रीज़ है उनके लिए एक ऑल्टरनेटिव है जो पॉल्यूटेंट से नॉन पॉल्यूटेंट, कार्बन से non carbon and carbon neutral वो स्विच कर सकते हैं। और जो यूएन की SDG sustainable development goals है उनको वो पूरा कर सकते हैं, उनको अचीव कर सकते हैं 2050 तक नेट कार्बन न्यूट्रलिटी। मैं बिल्कुल विश्वास करता हूँ, मेरे ऐसे और भी जो कार्बन नेगेटिव कंपनीज़ है जो सस्टेनेबिलिटी को पुश कर रहे हैं, सब मिलके एक नेगेटिव कार्बन वर्ल्ड ज़रूर बना सकते हैं और मुझे पूरा विश्वास है।
तो ये थे अंकित, जिन्होंने कि जब से कहा है कि जो है निश्चित रूप से भांग के जो बीज से है ये बहुत कुछ किया जा सकता है और निश्चित रूप से प्राकृतिक संपदा की जो है भारत जो है देश है और वैसे में आत्मनिर्भर की बात इन्होंने कही है। अब देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ सरकार जो है कृषि मंत्री, क्योंकि विभाग के हैं मंत्री हैं, और क्या कुछ इस पर जो है इन्हें सपोर्ट करते हैं और जो यु, युवा है, बिल्कुल अंकित युवा है और युवाओं को कितना ज़्यादा समर्थन मिलना चाहिए इन सब चीज़ों को क्रिएटिव माइंड को लेकर, क्योंकि अंकित कई दिनों से इस पर रिसर्च भी कर रहे हैं और उम्मीद करता हूं कि अब जो है देखने वाली बात होगी कि आखिर जो ये mask ये बनाए हैं इस बीज से, तो क्या कुछ ये मार्केट में कब तक आता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। live लगातार के लिए Ranchi से मैं कौशल कुमार।
news अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें facebook और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।